सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। उत्तर प्रदेश विधानसभा की सदन की कार्यवाही सोमवार से शुरू होगी। उससे ठीक पहले समाजवादी पार्टी के प्रदेश दफ्तर पर विधायक दल की बैठक हुई, जिसमें समाजवादी पार्टी के विधायक सम्मिलित हुए। साथ ही साथ शिवपाल सिंह यादव करीब 6 सालों के बाद इस बैठक में शामिल हुए। वहीं शिवपाल यादव ने कहा कि अब आजीवन समाजवादी पार्टी के लिए काम करूंगा और हमको सबको मिलकर 2024 लोकसभा में चुनाव मजबूती से लड़ना है। साथ ही कल सदन में सभी विधायकों को 9 बजे पहुंचने के निर्देश दिए। उसके बाद सभी विधायकों को चौधरी चरण सिंह की प्रतिमा पर धरना प्रदर्शन करने की बात कही। ठीक उसके बाद 11 बजे सदन की कार्यवाही में शामिल होने के निर्देश दिए। साथ ही प्रदेश के तमाम मुद्दों पर सरकार को घेरने की भी बात कही है। वहीं लखनऊ मध्य से विधायक रविदास मल्होत्रा ने बैठक की। निकल रहा है कि इस प्रदेश में तमाम मुद्दों पे सरकार को घेरेंगे। वहीं बीते दिन हुए ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में हस्ताक्षर हुए एमओयू कितने धरातल पर उतर रहे हैं, इसको लेकर सवाल पूछेंगे।
लखनऊ मध्य से विधायक रविदास मल्होत्रा हमारे साथ हैं। समाजवादी पार्टी सत्र से पहले अपने विधायकों और पदाधिकारियों के साथ एक बैठक की है। इसमें तमाम मुद्दों को लेकर चर्चा की गई है कि हम कल कैसे सरकार को घेरेंगे। ज़्यादा बातचीत के लिए रविदास मल्होत्रा हमारे साथ हैं। रविदास जी, किन विषयों पर चर्चा की गई है और सरकार को घेरने के लिए क्या आज रणनीति तैयार की गई है?
कल विधानसभा के सत्र में समाजवादी पार्टी के विधायक जनता के मुद्दों और जन समस्याओं को लेकर के सरकार को घेरने का काम करेंगे। कल सुबह 9 बजे हम लोग पार्टी का इकट्ठा होंगे और उसके बाद चरण सिंह जी की प्रतिमा पर जाएंगे और अगर सरकार ने कहीं हमको रोकने का प्रयास किया तो हम लोग वहीं बैठकर धरना देने का काम करेंगे। और 11 बजे जब राज्यपाल सदन में आएंगी तो हम लोग राज्यपाल के भाषण का विरोध करेंगे। और क्योंकि जो पढ़ने जा रही हैं वो पूरा झूठ का पुलिंदा है, बजट का 20-30% भी अब तक खर्च नहीं किया गया है और ज़मीनी स्तर पर कहीं कोई विकास काम दिखाई नहीं पड़ रहा है। लगातार प्रदेश में अपराध बढ़ रहे हैं, जनता सुरक्षित नहीं है, महंगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है और जनता के पैसों को प्रदेश की सरकार फिजूल खर्ची करने का काम कर रही है और कहीं कोई विकास का काम दिखाई नहीं पड़ रहा है। केवल मुख्यमंत्री और मंत्री लोग केवल झूठ बोलने का काम कर रहे हैं।
अभी हाल फिलहाल में अगर देखा जाए तो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट हुआ है और कहा जा रहा है कि इसमें 32 लाख से लेकर 34 लाख करोड़ तक के निवेश आने की बात कही गई है। कहा गया है कि इतने के MOU sign हुए हैं। इसको लेकर क्या सदन में कुछ आप सवाल उठाएंगे?
देखिए, जो इससे पहले भी 3 बार सबमिट हुई, लेकिन कुछ भी यहाँ पर काम नहीं हुआ। न कोई फैक्ट्री खुली, न कोई उद्योग खुला, न कोई कारखाना खुला, न किसी को रोज़गार मिला। अब इस बार ये फिर कह रहे हैं, ये हर बार ये कहते हैं, लेकिन ज़मीनी स्तर के ऊपर कहीं कोई काम दिखाई नहीं पड़ता है। ये केवल जनता के पैसों से मंत्री विदेश घूम रहे थे, जनता के पैसों पर जो है बड़े बड़े उद्योगपतियों को जो है भोजन कराया गया है, खाना खिलाया गया है, और केवल 2 बड़े पूंजीपति हैं उनको लाभ पहुँचाने का काम हो रहा है। अब अडानी की संपत्ति जो है आज से 8 साल पहले 51,000 करोड़ रुपए थी, आज 22 लाख जो है करोड़ रुपया हो गई है। पहले अडानी का नंबर था 609 पूरे दुनिया के अंदर, आज 2 नंबर पर आ गया है। ये केवल अडानी को लाभ पहुँचाने का काम करते हैं, जनता को इसे कहीं कोई लाभ होने वाला नहीं है। जनता के पैसे का इन्होंने दुरुपयोग करने का काम किया है और जो बातें घोषणाएं कर रहे हैं सब कागजी हैं, ज़मीन पर कहीं कोई काम दिखाई नहीं पड़ेगा।
लंबे अरसे के बाद आपकी पार्टी के महासचिव शिवपाल यादव आज पार्टी कार्यालय आए हैं। कहा जा रहा है कि चाचा भतीजा की ये जोड़ी कहीं ना कहीं सरकार को घेरते हुए कल नजर आ सकती है। इससे कितना बदलाव आया है सपा के अंदर में और सदन में कितनी मजबूती मिलेगी?
देखिए, 7 साल के बाद जो है माननीय शिवपाल यादव जी समाजवादी पार्टी के कार्यालय में आए और उन्होंने पूरी बैठक में वो शामिल रहे। निश्चित रूप से जब पार्टी में दोनों लोग जुड़ गए हैं तो इससे पार्टी मजबूत होगी और कल अखिलेश यादव जी और शिवपाल यादव जी दोनों मिल करके पार्टी विधायकों के साथ संघर्ष करने का काम करेंगे।
शुक्रिया। तो हमारे साथ लखनऊ मध्य विधायक रविदास मल्होत्रा थे, जिनका साफ तौर पे कहना है कि प्रदेश की समस्याओं को कल हम सदन के पटल पे रखेंगे और सरकार से सवाल पूछने का काम करेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट विजय के साथ विभांशु, prime tv lucknow.
तो आप सुन रहे थे रविदास मल्होत्रा को। वहीं कानपुर मामले में पीड़ितों से मुलाकात करने पहुंचे सपा विधायक मनोज पांडे ने कहा कि हम कई सवाल कानपुर मामले में तैयार रखे हैं, उसको सदन में पूछेंगे।
सपा नेता मनोज पांडे हमारे साथ हैं। मनोज जी, आज सदन की कार्रवाई से पहले एक बैठक की गई है, किन विषयों पर चर्चा की गई है और कैसे सरकार को घेरने का काम करेंगे कल आप?
देखिए, प्रदेश में आज बड़ी समस्याएं हैं। किसान परेशान है, नौजवान परेशान है, मजदूर परेशान है, प्रदेश में कानून व्यवस्था की स्थिति खराब है। इन सारे मुद्दों को समाजवादी पार्टी विधानसभा के अंदर जो नियमावली है उस नियमावली में अलग अलग नियमों में लाने का काम करेगी।
कानपुर में माँ बेटी की मौत के बाद आप जा रहे थे उनसे मिलने, आपको रोका गया, क्या इन मुद्दों को भी सदन के पटल पर रखा जाएगा?
बिल्कुल रखेंगे, कानपुर की घटना को प्रमुखता से सदन में लाने का काम करेंगे।
जी, तो हमारे साथ समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता मनोज पांडे थे, जिनका साफ तौर पे कहना है कि हम कल सदन में प्रदेश की समस्याओं को रखेंगे और कानपुर में हुए मामले को भी सदन की पटल पर रखकर सरकार से सवाल पूछने का काम करेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट विजय के साथ विभांशु, prime tv lucknow.
सदन में युवा विधायक के तौर पर अपनी पहचान और ग्रामीण परिवेश की समस्याओं को पटल पर रखने की बात करने वाले चित्रकूट सदस्य विधायक अनिल प्रधान ने prime TV से बातचीत की है और क्या कुछ कहा है, चलिए आपको सुनाते हैं।
चित्रकूट से विधायक अनिल प्रधान हमारे साथ हैं। सदन की कार्रवाई से पहले आज आप लोग बैठकर एक रणनीति बनाए हैं, क्या है रणनीति और कैसे सरकार को घेरने का काम करेंगे?
देखिए, समाजवादी पार्टी ने हमेशा, चूँकि जब से बीजेपी की सरकार इस उत्तर प्रदेश में आई है, डबल इंजन की सरकार कहते हैं, तब से कहीं ना कहीं पूरे प्रदेश में एक अराजकता का माहौल है और जो सांप्रदायिक ताकतें हैं वो बढ़ रही हैं। जो आम आदमी है, जो बेचारा समाज के अंतिम पायदान पर बैठा व्यक्ति है, उसको न्याय नहीं मिल रहा है। और किस तरह से उत्तर प्रदेश में तमाम सारे लोकतंत्र की व्यवस्थाओं को, संविधान को कमज़ोर करने का काम किया गया। अभी जो कानपुर की ये घटना घटी आपने देखा हो, इसी तरह तमाम सारी हज़ारों सारी घटनाएं हमारी माताओं, बहनों, दलित समाज के या समाज के अंतिम पायदान पर बैठे व्यक्ति के साथ घट रही हैं। और लोकतंत्र में और संविधान में माननीय मुख्यमंत्री जी और बीजेपी की सरकार में उसके साथ न्याय नहीं हो रहा है। ये लोग केवल जाति और धर्म के आधार पर वोट लेने का तो काम करते हैं, पर जब उस वर्ग और उस धर्म के लोगों को न्याय मिलने की बात आती है तो ये लोग पीछे हटने का काम करते हैं।
युवाओं के किन मुद्दों पे आप सरकार से सवाल पूछेंगे?
सवाल ये है कि किस प्रकार से अभी लगातार परीक्षा हो रही है, पहली ऐसी सरकार है, ऐसी कोई परीक्षा नहीं होगी जिसका पर्चा लीक नहीं हुआ होगा। दूसरी चीज़, जो बेरोजगारी है उसकी संख्या बढ़ गई है। छात्र हमारे उत्तर प्रदेश का विशेष रूप से नौजवान हताश हो गया है। पेट जैसी परीक्षा साल में कराते हैं, उसका सेंटर रखेंगे 200 किलोमीटर। इस बात को मैंने विधानसभा में क्वेश्चन किया था कि आप पेट परीक्षा में 10 लाख लड़के लगभग अगर 1 लाख लड़के पास करते हैं साल भर में, तो आप कितने लोगों को परीक्षा दिलाते हैं? तो सरकार महंगाई, बेरोजगारी और तमाम सारे विषयों पर, मुद्दे पर बातचीत करने से भगती है। वो केवल सांप्रदायिक माहौल बनाना चाहती है और केवल धर्म और जात के नाम पर लोगों को आपसी बांट कर केवल वोट लेना चाहती है, बाकी काम नहीं करना।
आज किसकी अध्यक्षता में बैठक हुई और बात की जाए तो शिवपाल जी के पार्टी में वापस आने के बाद कितना मजबूत आप कार्यकर्ता और जो विधायक गण मौजूद महसूस करते हैं?
देखिए, एक नई ऊर्जा का संचार हुआ और आज हम सब लोगों को, चूँकि हम तो नए विधायक हैं, माननीय आदरणीय श्री शिवपाल यादव जी का आज मार्गदर्शन हम सबको मिला है और एक लंबा उनका राजनीतिक संघर्ष रहा है। माननीय नेताजी के समय से उन्होंने समाज उत्तर प्रदेश की बेहतरी और तरक्की के लिए तमाम सारी लड़ाई लड़ने का काम किया, तो उनके आने से हम लोग को मजबूती भी मिले और उनकी देखरेख में उन्होंने जो हमको सिखाया है, उन जो बताए गए रास्ते उन पर हम लोग आगे बढ़ने का काम करेंगे और बेहतर रूप से। जबकि पहले भी समाजवादी पार्टी माननीय अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में हमेशा किसानों, नौजवानों, छात्रों, दलितों, महिलाओं से जुड़े मुद्दों को हमेशा सदन में रखने का काम किया है। उनके आने से हमको मजबूती मिलेगी और एक कदम आगे रखकर हम और मजबूती के साथ उत्तर प्रदेश की जनता की लड़ाई को लड़ने का काम विधानसभा के अंदर करेंगे।
जी बिल्कुल, शुक्रिया हमसे बात करें। तो हमारे साथ चित्रकूट से विधायक अनिल प्रधान थे, जिनका साफ तौर पे कहना है कि जनता की समस्याओं को हम सदन के पटल पे रखेंगे और सरकार से तमाम सवाल पूछेंगे और उसका निदान करने की बात कहेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट विजय के साथ विभांशु, prime tv lucknow.
तो वहीं समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ विधायक अवधेश प्रसाद ने prime TV से बातचीत में कहा कि हम शिवपाल यादव के पार्टी में वापस आने के बाद कहीं ना कहीं मजबूती के साथ उभरे हैं और कार्यकर्ता उत्साहित हैं। कानपुर देहात समेत प्रदेश के कई अहम मुद्दों पर सरकार को घेरेंगे।
मिल्कीपुर से विधायक अवधेश प्रसाद जी हमारे साथ हैं। आज सदन से पहले विपक्ष की एक बैठक हुई है। आप 9 बार के विधायक हैं, किन विषयों पे चर्चा की गई है?
यह तो जन समस्याओं का मार है। जब से इस प्रदेश में डबल इंजन की सरकार बनी है, किसानों की समस्या है, बेरोजगारी की समस्या है, भ्रष्टाचार है, कानून व्यवस्था है, इन सारे मुद्दों पर बड़ी मजबूती के साथ हम मामले को उठाएंगे।
अच्छा, अगर बात की जाए तो तमाम मुद्दों को लेकर आप चर्चा किए हैं, आज किन मुद्दों को लेकर सरकार पर निशाना साधने की जो बात की,
यही मुद्दा है, ये किसान का मुद्दा है और भ्रष्टाचार का है, बेरोजगारी का है।
आज की बैठक को लीड कौन किया, क्या शिवपाल जी?
अब जिसमें सभी लोग थे, अब उसमें आप देख लेते कौन लीड कर रहा है।
जी, तो हमारे साथ मिल्की से विधायक और अवधेश प्रसाद थे, जिनका साफ तौर पे कहना है कि हम जन समस्याओं को कल सदन में उठाएंगे और सरकार से मांग करेंगे कि इसको पूरा किया जाए। वीडियो जर्नलिस्ट विजय के साथ विभांशु, prime TV lucknow.
फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए prime TV.